Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस ये आपको पार्ट फाइव वीडियो मिलेगा आईओटी का, O level module M four R six या आर फाइव। आपका पेपर इलेवन जुलाई को है, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए आज हम इस वीडियो में आपको बहुत ही most important fifty most important question की बात करते हैं। इसके पहले का आपको वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आपको वो भी मिल जाएगा, आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो इसमें क्वेश्चन क्या दिया गया है, तो लिया है क्वेश्चन से हम शुरू करते हैं। तो पूछ रहा है कि हमें इलेक्ट्रॉनिक घटकों को, जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक घटक होते हैं उनको नियंत्रित यानी कंट्रोल करने की अनुमति कौन देता है। तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर कौन देता है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या दिया है, रेस्टफुल एपीआई हमें इलेक्ट्रॉनिक घटकों को नियंत्रित करने की अनुमति देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है कि ताकत और हिंसा के व्यक्ति को किस लिंग के रूप में माना जाता है, किस लिंग के रूप में माना जाता है। इसका राइट आंसर क्या है, मर्दाना यानी कि मैस्कुलिन। ठीक है, मैस्कुलिन के रूप में माना जाता है। Option number B right answer. Next question कि क्या दिया है कि और डॉट डॉट और डॉट डॉट पब्लिश और सब्सक्राइब कीज को सेव करता है जिन्हें हम P U B N U B admin portal के साथ जनरेट किया जाता है। इसका राइट आंसर क्या है, <clears throat> ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। Public key and subscribe key क्या है, पब्लिक की और सब्सक्राइब की, पब्लिक और सब्सक्राइब की को सेव करता है। ठीक है, जिन्हें हम P U B pub nub admin portal के साथ जनरेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू में दिया गया है कि स्पीच मतलब कौन स्पीच को डी रिपोर्टेड स्पीच कहा जाता है। ठीक है, मतलब किसको इस मतलब कौन से स्पीच को रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है, इनडायरेक्ट यानी कि अप्रत्यक्ष स्पीच को हम रिपोर्टेड स्पीच भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेटवे गेटवे तथा गेटवे और आ, के बीच कनेक्शन प्रदान करता है। ठीक है, गेटवे और किसके बीच कनेक्शन प्रदान करता है, तो इसका राइट आंसर क्या है, क्लाउड एंड कंट्रोलर के बीच कनेक्शन प्रदान करता है। जो हमारा गेटवे है वो क्लाउड और कंट्रोलर के बीच कनेक्शन को प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। हाँ, पूछ रहा है कि एर्डिनो शील्ड को क्या कहा जाता है, यानी कि जो हमारा एर्डिनो शील्ड है उसको और किस नाम से जाना जाता है। तो यानी कि एर्डिनो शील्ड को हम एड ऑन मॉड्यूल्स भी कहते हैं। जो हमारा एर्डिनो शील्ड है उसको हम एड ऑन मॉड्यूल्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है कि सेंसर प्रति सेकंड डेटा प्रदान करते हैं, यानी कि सेंसर प्रति सेकंड कौन सा डेटा प्रदान करते हैं? तो tens of thousand of data, यानी कि टेन ऑफ थाउजेंड, यानी कि दस हज़ार से ज़्यादा डेटा प्रदान करते हैं। जो हमारा सेंसर है वो प्रति सेकंड में दस हज़ार से ज़्यादा डाटा को मतलब प्रदान करते हैं। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि बोर्ड अलाउस दिया गया है, बोर्ड कपड़ों में सिलने की अनुमति देता है, मतलब कौन सा बोर्ड कपड़ों की सिलने में अनुमति देता है? इसका राइट आंसर क्या है? लिली पैड बोर्ड कपड़ों में सिलने की अनुमति देता है। लिली पैड बोर्ड कपड़ों में सिलने की अनुमति देता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का राइट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन में दिया गया है, signal ten bit DAC variable output प्रदान करता है, किस प्रकार का आउटपुट प्रदान करता है? इसका राइट आंसर क्या है? तो सिग्नल टेन बिट किस प्रकार का आउटपुट प्रदान करता है? इसका राइट आंसर या तो एनालॉग या तो डिजिटल, यानी कि नाइदर एनालॉग नॉर डिजिटल, न तो डिजिटल न तो एनालॉग प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, सॉरी क्या प्रदान करता है? इसका right answer option number B है, एनालॉग प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका right answer. Question number fifty nine का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देगा हमारा सिक्सटी थ्री आइए देखते हैं हम। तो एर्डिनो यूनो का डिफ़ॉल्ट बूट लोडर क्या है? एर्डिनो एर्डिनो यूनो का डिफ़ॉल्ट क्या दिया है? डिफ़ॉल्ट बूट लोडर क्या है? क्या दिया है? ऑप्टी बूट बूट लोडर। ये क्या है? आइडिनो एर्डिनो यूनो का डिफ़ॉल्ट बूट लोडर है। Option number A right answer. Next question क्या दिया गया है? आईओटी में डब्ल्यूओटी यानी कि वेब ऑफ थिंग्स का मुख्य उद्देश्य क्या है? ये तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? प्रबोध्य और अंतक्रियाशीलता में सुधार करना, ये हमारे आईओटी में वेब ऑफ थिंग्स का मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस मतलब उस फंक्शन को स्पेसिफाई करता है जिन्हें पबनब क्लाउड के साथ एक सफल कनेक्शन होने पर कॉल किया जाएगा। किसे कॉल किया जाएगा? ऑप्शन नंबर सी क्या है? कनेक्ट उस फंक्शन, जो हमारा कनेक्ट है उस फंक्शन को स्पेसिफाई करता है जिसे पबनब क्लाउड के साथ एक सफल कनेक्शन होने पर कॉल किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, ब्लूटूथ के लिए वायरलेस तकनीक है, यानी ब्लूटूथ किसके लिए वायरलेस तकनीक है? तो पर्सनल एरिया नेटवर्क यानी कि पी ए एन पैन के लिए, ठीक है, यानी कि ब्लूटूथ पैन के लिए वायरलेस तकनीक है। पर्सनल एरिया नेटवर्क के लिए जो हमारा ब्लूटूथ है वह एक वायरलेस तकनीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग गैसों या द्रव को मापने के लिए किया जाता है? Pressure sensor. Option number D क्या इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा, एर्डिनो यूनो में उपयोग किया जाने वाला माइक्रो कंट्रोलर क्या है? जो हमारा एर्डिनो एडुनो में एर्डिनो यूनो में जो उपकरण उपयोग उपयोग किए जाने वाला माइक्रो कंट्रोलर क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है? ATmega three hundred twenty eight P. Option number A क्या है इसका राइट आंसर है। ये हमारे एर्डिनो यूनो में उपयोग किए जाने वाला माइक्रो कंट्रोलर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा, तो निम्नलिखित में से किस आईओटी नेटवर्क की रेंज बहुत कम होती है? तो किस आईओटी नेटवर्क की रेंज बहुत कम होती है? चलिए आगे क्वेश्चन को देखते हैं। तो शॉर्ट रेंज वायरलेस नेटवर्क की जो दूरी होती है वो कम होती है। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट में दिया गया है कि मेथड प्राप्त आर्गूमेंट को तीन एट्रीब्यूट में सेव करता है। कौन मेथड प्राप्त आर्गूमेंट को तीन एट्रीब्यूट में सेव करता है यानी रखता है, कौन है? इसका राइट आंसर क्या है? इंट, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर दिया गया है कि एर्डिनो एक एकत्रित वाईफाई मॉड्यूल के साथ क्या करता है? एर्डिनो और यूनो, क्या दिया है? एडिनो और यूनो एक एकत्रित वाईफाई मॉड्यूल्स के साथ, वाईफाई मॉड्यूल के साथ क्या करता है? एडिनो एक, एडिनो यूनो एक एकत्रित वाईफाई मॉड्यूल के साथ होता है। ऑप्शन नंबर ए क्या इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लूटूथ सपोर्ट यानी ब्लूटूथ सप, किसको सपोर्ट करता है? ब्लूटूथ किसको सपोर्ट करता है? इसका राइट आंसर क्या है? Both point to point connection and point to multiple point connection, यानी कि दोनों पॉइंट्स, दोनों पॉइंट्स टू पॉइंट कनेक्शन और point to multi point connection. Option number C क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारा, आ, दिया गया है आ, ऑप्शन मतलब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, एक सीरियल पोर्ट है जो आर्डिनो और कंप्यूटर के बीच संचार की अनुमति देता है। कौन एक सीरियल, यानी कि कौन एक सीरियल पोर्ट है जो आर्डिनो और कंप्यूटर के बीच संचार की अनुमति देता है? तो इसका राइट आंसर क्या है? यू एस आर टी। क्या दिया है? यू एस आर टी एक सीरियल पोर्ट है जो आर्डिनो और कंप्यूटर के बीच संचार की अनुमति देता है। ऑप्शन नंबर, अ, क्या है? बी इसका राइट आंसर है, U S A R T. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि गेटवे सॉफ्टवेयर को संभालने के लिए पर्याप्त स्मार्ट होना चाहिए। क्या स्मार्ट होना चाहिए? गेटवे, गेटवे सॉफ्टवेयर किसको संभालने के लिए पर्याप्त होना चाहिए? इसका राइट आंसर क्या है? लॉगिंग को संभालने के लिए पर्याप्त होना चाहिए। जो हमारा गेटवे सॉफ्टवेयर है वो लॉगिंग को समा-, संभालने के लिए पर्याप्त होना चाहिए, यानी अच्छा होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है L D R is a sensor, यानी एल डी आर एक कौन सा सेंसर है? एल डी आर एक कौन सा सेंसर है? मॉनिटर प्रकाश तीव्रता, यानी कि मॉनिटर लाइट इंस्टेंटली, मॉनिटर प्रकाश की तीव्रता, यानी कि एल डी आर एक मॉनिटर प्रकार की तीव्रता सेंसर है। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है P U B N U B किस कुंजी पर क्लिक करके पब्लिक सब्सक्राइब और सीक्रेट कुंजी प्रदर्शित करेगा? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए पेन। ठीक है, P N B, P N, P U B N U B किस कुंजी पर क्लिक करके पब्लिक सब्सक्राइब और सीक्रेट कुंजी प्रदान करेगा? पेन कुंजी पर क्लिक करके पब्लिक सब्सक्राइब और सीक्रेट कुंजी प्रदर्शित करेगा। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पर्सनल कंप्यूटर किसका उपयोग करते हैं? पर्सनल कंप्यूटर किसका उपयोग करते हैं? इसका राइट आंसर क्या है? Micro processor. Personal computer micro processor का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? आर्डिनो की डिजिटल पिन्स में केवल, अ, कौन वैल्यू हो सकते हैं? कौन वैल्यू हो सकते हैं? इसका राइट आंसर क्या है? हाई एंड लो, यानी कि आर्डिनो और डिजिटल पिन्स में केवल हाई और लो वैल्यू हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि physical layer is a layer, यानी फिजिकल भौतिक लेयर एक कौन सा लेयर है? इसका राइट आंसर क्या है? Physical layer is a layer. तो O S I layer, physical layer is a O S I layer. Option number B क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा कि आर्डिनो बोर्ड में अन्य उपकरणों के नियंत्रण के लिए क्या होता है? आर्डिनो बोर्ड में अन्य उपकरणों के नियंत्रण के लिए माइक्रो कंट्रोलर होता है। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। तो आर्डिनो बोर्ड में जो हमारे अन्य उपकरण लगे होते हैं उसको नियंत्रित करने के लिए हम माइक्रो कंट्रोलर का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, internet of things. क्या पूछ रहा है कि internet of things शब्द किसके द्वारा विकसित किया गया था? केविन आर्टसन के द्वारा विकसित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है कि आर्डिनो बोर्ड पर एडीसी का उपयोग किस सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या है, एनालॉग को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किया जाता है। यानी कि आर्डिनो बोर्ड पर जो हमारा एडीसी का उपयोग होता है वो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, आईओटी डिवाइस को डेटा के साथ जोड़ने का तरीका निम्न में से कौन सा है? जो हमारा आईओटी डिवाइस है वो डेटा को जोड़ने में निम्न में से कौन सा तरीका है? इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी क्लाउड। ठीक है, आईओटी डिवाइस को डेटा का साथ जोड़ने का क्लाउड कौन जोड़ने का तरीका क्या है, क्लाउड से, यानी कि स्पेस। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, सी ओ ए पी को, कौन प्रोटोकॉल द्वारा समर्थित है? क्या है, C A C O A P protocol किसके द्वारा समर्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका right answer option number C U D P. जो हमारा सी हाँ C O A P is supported by U D P protocol, यानी कि जो हमारा C U C O A P है वो किसके सपोर्ट से, आ, मतलब मतलब किसके सपोर्ट पर होता है, यू डी पी के, यू डी पी। ऑप्शन नंबर क्या है, सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, what is M Q one hundred thirty five, यानी कि M Q one hundred thirty five क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सेंसर है। क्या है, एक प्रकार का सेंसर है, यानी कि जो एम यू या, या, या दिया है M Q one hundred thirty five, यह एक प्रकार का सेंसर है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि हमारा कि, पूछ रहा है कि what is the full form of L P W A N. तो L P W A N का फुल फॉर्म क्या होता है, low power wide area network, low power wide area network. Option number B क्या है इसका राइट आंसर है, low power wide area network.
और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, what does L T D stand for, यानी कि एल टी ई का फुल फॉर्म क्या है। एल टी ई का फुल फॉर्म क्या है, इसका राइट आंसर क्या है, चलिए देखते हैं। एल टी ई का फुल फॉर्म क्या है, लॉन्ग टाइम इवोल्यूशन कर दिया गया है, long term evolution. Option number B क्या है इसका right answer. Question number eighty one का आंसर एल, एल टी ई का full form long term evolution, option number B इसका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि, अ, full form of T C P, यानी टी सी पी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो टी सी पी का फुल फॉर्म सभी जानते हैं, तो टी सी पी का फुल फॉर्म यह ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारा, standard port number for secure M Q T T is, ठीक है, सुरक्षित एम क्यू टी टी के लिए स्टैंडर्ड पोर्ट नंबर है, मतलब वह कौन सा नंबर है। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है अट्ठासी तिरासी। ये क्या है, सुरक्षित एम क्यू टी टी के लिए स्टैंडर्ड पोर्ट नंबर है अट्ठासी तिरासी। ऑप्शन नंबर सी क्या है, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि what is the Arduino Uno, यानी कि आर्डिनो यूनो क्या है। तो आर्डिनो यूनो एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है, हार्डवेयर डिवाइस है। आर्डिनो यूनो एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि हमारा कि आर्डिनो के लिए आईडीई के साथ लिखे गए प्रोग्राम को हम क्या कहते हैं। तो लिखे गए प्रोग्राम को हम क्या कहते हैं, स्केच कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका right answer. Next question, M Q T T is a protocol, यानी कि एम क्यू टी टी कौन प्रोटोकॉल है। इसका राइट आंसर क्या है, इसका right answer machine to machine and internet of things. M Q T T is a protocol, यानी कि machine to machine and internet of things protocol है। M Q T T, M Q T T machine to machine and internet of things protocol है। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। आईओटी स्टैंड फॉर, यानी कि आईओटी का फुल फॉर्म क्या है, तो internet of things. क्या है, internet of things. तो ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट, सॉरी आईओटी का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट है, internet of things architecture. I O T A का फुल फॉर्म क्या है, internet of things architecture. Option number D क्या है इसका राइट आंसर है। Next question, who create M Q T T, यानी कि एम क्यू टी टी को किसने बनाया था, तो इसका राइट आंसर क्या है, एंडी स्टैनफोर्ड क्लार्क ने बनाया था। किसने बनाया था? एम क्यू टी टी को किसने बनाया था? एंडी स्टैनफोर्ड क्लार्क ने बनाया था। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा? क्लाउड कंप्यूटिंग अपने डाटा को सुरक्षित करता है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग अपने डाटा को सुरक्षित करता है, इंटरनेट के द्वारा क्लाउड कंप्यूटिंग अपने डाटा को सुरक्षित करता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है? <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि विद्युत वितरण और स्विचिंग उपकरण तापमान की निगरानी के लिए किस सेंसर का उपयोग किया जाता है? तो किस सेंसर का उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर क्या है? आर एफ एम बत्तीस सौ सेंसर का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि which of the following is not actual in IoT, यानी कि निम्नलिखित में से कौन आईओटी में एक्चुएटर नहीं है, कौन नहीं है? इसका राइट आंसर क्या है? एरेडिनो, ठीक है, एरेडिनो यह है, एरेडिनो आईओटी में एक एक्चुएटर नहीं है। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा? पाइपलाइनिंग चरणों में क्या शामिल है? तो पाइपलाइनिंग चरणों में क्या शामिल है? फैच डिकोड राइट, यानी कि फैच डिकोड राइट ये क्या है? हमारी पाइपलाइनिंग चरणों में शामिल है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा? चलिए देखते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि वायर्ड कम्युनिकेशन में प्रयोग होता है, ठीक है, जो हमारा वायर्ड कम्युनिकेशन होता है उसमें क्या प्रयोग होता है? ईथरनेट, ठीक है, ईथरनेट वा, वायर्ड कम्युनिकेशन में प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि how many numbers of element in the open IoT architecture, यानी कि ओपन आईओटी आर्किटेक्चर में कितने एलिमेंट्स होते हैं, कितने एलिमेंट्स होते हैं? इसका राइट आंसर क्या है? सेवन एलिमेंट्स होते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। ओपन आईओटी में सेवन एलिमेंट्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है कि वायरलेस कम्युनिकेशन में प्रयोग होता है, ठीक है, तो वायर क्या, कौन वायरलेस कम्युनिकेशन में प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर क्या है? बोथ बी एंड सी, ठीक है, बोथ बी सी, यानी कि ब्लूटूथ और वाईफाई ये हमारे वायरलेस यानी कि बात करने के तरीके में उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है साढ़े नाइन्टी सेवन में कि पूर्व निर्मित सर्किट बोर्ड है जो एंड्रॉयड के शीर्ष पर फिट होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है? तो एंड्रॉयड के मतलब किसमें फिट होते हैं?
इसका राइट आंसर क्या है? शील्ड में फीड होते हैं। ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। तो गाइस ये थे आपके 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आईओटी एग्जाम के लिए। 11 जुलाई को आपका आईओटी एग्जाम है, इसको ध्यान में रखिए, समय को ध्यान में रखिएगा। तो यदि इस वीडियो में यदि कोई किसी भी प्रकार का त्रुटि हो तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। तो चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए हमारे सारे वीडियो को देखिएगा। हमारे चैनल पर सभी प्रकार के वीडियो उपलब्ध हैं। तो आपके इसको पहले का वीडियो, जो आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट वीडियो।